आज हम बनाएंगे फटेवे दूद से गुलाब जामुन गर्मियों में कभी भी दूद फड़ जाता आप लोग इसे फेकिये मत आप लोग इससे गुलाब जामुन बनाएए बहुत ही टेश्टी बनते अब हम इसका पानी पूरा निकाल लेंगे पूरा पानी निकाल लेके हम फिर से थोड़ा साफ पानी दाल के इसको अच्छे से दोलेंगे धो के पूरा पानी सुख जाना इसका जब तक हम चन्नी मेच रखेंगे पानी पूरा सुके बाद हम इसके गुलाब जामन बनाएंगे अधाय च्छु की नवी दोट सकते। अधाय खाज चुली चली कर साथा। म Egg आ कि पाद़ने पूरे लाड यहीड हमें चल्नत ट्राइद ऐने जटता है जआंड। आँ जुद्ल करें पना प्रश्द गाले यह उस मचल पादम पेंगे पाद्द इस माइक मैं सकिर हम हम इसमें थोड़ा माइदा एड़ करेंगे बाइंडिंग के लिए इसका एक डो बना लेंगे माइदा एड़ करके टूटे वुस्पून माइदा है अब हम इसके गुलाब जामन बना लेंगे बिना क्राइक वले गुलाब जामन बनाधो इसके अच्छे से सफ्थ सारे गुलाब जामन बनाएंगे रेडी करेंगे अशच गुलाब जामन ऑफ cri करने के ना झाले में ना भी एक खित करने के लिए फ्राइब भागी करेंगे फ्राय करेंगे एक एक करके दालेंगे गोल्डन ब्राउंड हुए तक हम इसे फ्राय कर लेंगे दालते ही नहीं पलठाएंगे थोड़ी देर के बाद इसे हम करेंगे गुलाब जामन प्राय हुए तक हम इसकी चाशनी बना लेंगे चाशनी के लिए मैं एक कप चीनी शकर और एक देड़ कप पानी आड़ कर लूँगी चाशनी में मैं थोड़ा केसर एलो फूट कलर और वन टेबल स्कून इलाईची पोडर एड़ कर रहें अब ये चाशनी बनके रेड़ी हो गए अब हम फ्लेम आप कर देंगे आप सरकेस को डापके रखेंगे ताकि चाशनी ठंडी ना हो पहले में जो फ्राय करके निकाले अब ये अच्छे से गोल्डन ब्राउंड प्राय हो गए अब हम इसे निकाल लेंगे गरम गरम चाशनी में दालेंगे इसको सारे गुलाब जामन को मैं गरम गरम चाशनी में दाल के रेड़ी कर लिए अब थोड़ी दर हम इसे भीगने के लिए रख देंगे सौफ्ट होते है अब ये गुलाब जामन बनके रेड़ी हो गए अब हम इसे डिशॉट करेंगे अब ये फटेवे दूद के गुलाब जामन बनके रेड़ी हो गए कोई भी इसे पहिचान नहीं पाएंगे कि आप फटेवे दूद से बनाए इसे आप लग भी एक बार इसे ट्राइ कीजिए बहुती सॉफ्ट बने है ये अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर आप लग पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियोस को आप लग फुल वाच कीजिए शुक्रिया ठैंक्स पो वाचिंग अल्ला अफीस